Hello friends, welcome to my channel. स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। मैं हरप्रीत पटेल आज आपको CURRENT AFFAIRS का नया मॉक टेस्ट बताऊंगा। और उससे पहले मैं आपसे कहना चाहूँगा कि आज सुबह मैंने एक वीडियो डाला था baal vikas का, जिसमें 35 परिभाषाएं थी। उसमें एक गलती हो गई थी 29 नंबर के क्वेश्चन में, तो उसको सुधार कर लिया गया है। आप उसको देख सकते हैं और उसकी पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। और गलती के लिए माफ़ी चाहूँगा क्योंकि गलतियाँ हो जाती हैं कभी-कभी। चलिए अब शुरू करते हैं अपना मॉक टेस्ट आज का। उससे पहले देखते हैं कल के मॉक टेस्ट में किसने कितने अंक गेन किए। तो कल के मॉक टेस्ट में 27 नंबर दीक्षा के हैं, काफ़ी अच्छे। आयुष यादव के 23, सोनम के 25, अनवर के 29, अतुल के 26, संजीव के 22, गरिमा के 25, शिवम पांडे के 28, अर्चना यादव 28, दीपक मिश्रा 28, सत्यम यादव 24, अरुण कुमार द्विवेदी 28, काफ़ी अच्छा प्रयास। सुधांशु मिश्रा 25, काफ़ी अच्छा प्रयास है इनका। सोनम जायसवाल 27, सचिन 25, तो काफ़ी अच्छा प्रयास है सभी का। और मैं चाहूँगा कि जिन लोगों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ वो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें और नई वीडियोस की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज का अपना टॉपिक। पहला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में कुल कितने नगर निगम हैं? आपको पता होगा, बहुत ही आसान सा प्रश्न है। तो उत्तर प्रदेश में अब कुल 17 नगर निगम हैं। पहले थे 16, अब 17 हो गए हैं। अगला प्रश्न है, जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ 2017 का? बताइए इसका जवाब क्या होगा। जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2017 कहाँ आयोजित हुआ? बहुत ही आसान सा प्रश्न है। ये आयोजित हुआ हैमबर्ग जर्मनी में। हैमबर्ग जर्मनी। अगला प्रश्न है, विश्व पर्या-, पर्यावरण दिवस कब होता है? सभी को पता होगा, 5 जून को होता है। अगला प्रश्न है, गोल्डन गर्ल किसकी पुस्तक है? गोल्डन गर्ल किसकी पुस्तक है? बताइए इसका जवाब क्या होगा।
तो यह है पीटी उषा जी की पुस्तक है। पीटी उषा जी की ये पुस्तक है, बहुत ही अच्छी बुक है, हो सकता है एग्ज़ाम में पूछने योग्य बुक है, हो सकता है मिल जाए। अगला प्रश्न है, आसियान शिखर सम्मेलन 2017 कहाँ आयोजित हुआ? आसियान शिखर सम्मेलन 2017 कहाँ आयोजित हुआ? तो आपको पता होगा, तो आप लिख लिए होंगे, ये हुआ था मनीला में, मनीला फिलीपींस में। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश का राष्ट्रीय पशु कौन है? उत्तर प्रदेश का राष्ट्रीय पशु कौन है? तो आपको पता होगा, ये है बारह सिंघा, बारह सिंघा। अगला प्रश्न है, विश्व भुखमरी सूचकांक में भारत का कौन सा स्थान है? विश्व भुखमरी सूचकांक में भारत का कौन सा स्थान है? तो बहुत ही अच्छा सा प्रश्न है। सौवां स्थान है विश्व भुखमरी सूचकांक में भारत का। अगला प्रश्न है, विश्व धरोहर की सूची में अब तक कितने भारतीय स्थलों को शामिल किया गया है? शामिल किया गया है बताइए। तो छत्तीस, छत्तीस भारतीय स्थलों को शामिल किया गया है। अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री से संबद्ध आर्थिक सलाहकार परिषद का अध्यक्ष कौन है? बताइए इसका जवाब क्या होगा? तो विवेक देवराय हैं, विवेक देवराय, देवराय आर्थिक सलाहकार परिषद के अध्यक्ष। अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री सरकार सॉरी मध्य प्रदेश सरकार का 2017 का कालिदास सम्मान किसे मिला? मध्य प्रदेश सरकार का 2017 का कालिदास सम्मान किसे मिला? बहुत ही अच्छा प्रश्न है। तो ये मिला है राम गोपाल बजाज को, राम गोपाल बजाज। अगला प्रश्न है, भारत के वीर अभियान के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? भारत के वीर अभियान के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो अक्षय कुमार जी हैं, अक्षय कुमार अभिनेता हैं।
अगला प्रश्न है, पंकज आडवाणी किस खेल से संबंधित हैं? पंकज आडवाणी किस खेल से संबंधित हैं? तो काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं ये। तो ये बिलियर्ड्स से, बिलियर्ड्स से संबंधित हैं। अगला प्रश्न है, भारतीय महिला क्रिकेट टीम की कप्तान कौन है? भारतीय महिला क्रिकेट टीम क्रिकेट टीम की कप्तान कौन है? तो आपको पता होगा ये कौन है? मिताली राज। मिताली राज हैं भारतीय महिला क्रिकेट टीम की कप्तान। अगला प्रश्न है, रग्बी विश्व कप 2023 की मेज़बानी कौन सा देश करेगा? रग्बी विश्व कप 2023 की मेज़बानी कौन करेगा? तो ये करेगा फ्रांस। फ्रांस करेगा फ्रांस। अगला प्रश्न है, म्यांमार में रोहिंग्या संकट के लिए भारत द्वारा चलाया गया अभियान कौन सा है? बताइए इसका जवाब। तो ये है ऑपरेशन इंसानियत। इंसानियत। अगला प्रश्न है, सबसे पुराना वेद कौन सा है? आपको पता ही होगा। सबसे पुराना वेद कौन सा है? तो ऋग्वेद है, आपको पता होगा। अगला प्रश्न है, ग्रांड ट्रंक रोड किसने बनवाई? ग्रांड ट्रंक रोड किसने बनवाई? ये बनवाई थी शेर शाह सूरी ने। शेर शाह सूरी। अगला प्रश्न है, नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन है? नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन है? तो बताइए इसका जवाब क्या होगा? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो नीति आयोग के उपाध्यक्ष हैं राजीव कुमार। राजीव कुमार। और नीति आयोग के अध्यक्ष होते हैं भारत के पीएम। और नीति आयोग की स्थापना 1 जनवरी 2015 को हुई थी योजना आयोग के स्थान पर। अगला प्रश्न है, गुजरात के नए सीएम का नाम बताइए। गुजरात के नए सीएम का नाम बताइए। तो गुजरात के नए सीएम हैं विजय रूपानी जी। विजय विजय रूपानी।
अगला प्रश्न है, वैश्विक शांति सूचकांक में भारत का कौन सा स्थान है? वैश्विक शांति सूचकांक में भारत का कौन सा स्थान है? बहुत ही अच्छा सा प्रश्न है। एक सौ सैंतीसवां स्थान है। एक सौ सैंतीसवां स्थान है। अगला प्रश्न है, कंदरिया महादेव मंदिर कहाँ है? कंदरिया महादेव मंदिर कहाँ है बताइए आप। तो कंदरिया महादेव मंदिर है मध्य प्रदेश राज्य में, मध्य प्रदेश में। अगला बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, पंडित भीमसेन जोशी किस घराने से संबंधित हैं? किस घराने से संबंधित हैं? ये हैं, आपको पता होगा तो आपने लिख लिया होगा, ये है किराना घराना, किराना घराना। अगला बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, डोर टू डोर अभियान किस रोग के लिए चलाया गया? डोर टू डोर अभियान किस देश, सॉरी, किस रोग के लिए चलाया गया? ये चलाया गया था टीबी, टीबी के लिए। अगला प्रश्न है, डोरिस ल्यूथर्ड किस देश के राष्ट्रपति हैं? डोरिस ल्यूथर्ड किस देश के राष्ट्रपति हैं? बहुत ही अच्छा सा प्रश्न है, बताइए डोरिस ल्यूथर्ड किस देश के राष्ट्रपति हैं? ये हैं स्विट्जरलैंड के। अगला प्रश्न है, विश्व की सबसे बड़ी पुस्तक का विमोचन किसने किया? विश्व की सबसे बड़ी पुस्तक का विमोचन किसने किया? तो विश्व की सबसे सबसे बड़ी पुस्तक है कड़वे प्रवचन, और उसका विमोचन किसने किया है आप बताइए। तो इसका जो विमोचन है वो किया था ज्योति आमगे, ज्योति आमगे ने, आमगे जो सबसे कम हाइट की महिला हैं विश्व में, ज्योति आमगे, उन्होंने किया है। अगला प्रश्न है, पंच परमेश्वर पोर्टल किस राज्य ने लॉन्च किया? पंच परमेश्वर पोर्टल किस राज्य ने लॉन्च किया? तो ये मध्य प्रदेश ने लॉन्च किया है। अगला बहुत ही आसान सा प्रश्न है, उड़ीसा की राजधानी बताइए। तो आपको पता होगा उड़ीसा की राजधानी क्या है। तो उड़ीसा की राजधानी है भुवनेश्वर, भुवनेश्वर।
अगला प्रश्न है, प्रत्युष क्या है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है ये। प्रत्युष क्या है? बताइए इसका जवाब क्या होगा? तो प्रत्युष है सुपर कंप्यूटर, भारत का सुपर सुपर कंप्यूटर है, याद रखिएगा, सुपर कंप्यूटर है भारत का, सबसे तेज गति का चलने वाला सुपर कंप्यूटर भारत का है ये। अगला प्रश्न है, जी सेवन शिखर सम्मेलन 2017 कहाँ आयोजित हुआ? जी सेवन शिखर सम्मेलन 2017 कहाँ आयोजित हुआ? तो इसका जवाब है इटली में हुआ है ये, इटली, इटली में हुआ है, ताओरमीना इटली। अंतिम प्रश्न है इस वीडियो का, प्रश्न है बाईसवें राष्ट्रमंडल खेल कहाँ आयोजित होंगे? तो इसका जवाब बताइए आप क्या होगा? इसका जवाब है बर्मिंघम इंग्लैंड में, बर्मिंघम इंग्लैंड में आयोजित होंगे। तो फ्रेंड्स, मेरा वीडियो यहीं पे ख़त्म होता है और कमेंट करना मत भूलिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। Thank you friends मेरे चैनल पर आने के लिए, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा जिससे कि काफ़ी लोग मुझसे जुड़ते रहें। Thank you friends.